तो हेलो फ्रेंड्स, अभी अभी आया है बहुत बड़ी खबर निकल करके सामने। मात्र पाँच मिनट पहले ये खबर आया है और ये खबर है दोस्तों शाम के लगभग पाँच और छः के बीच में, पाँच और छः के बीच में ये खबर आया है कि दोस्तों मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट जो है वह सात अप्रैल अप्रैल को फाइनल कर दिया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट पर ये खबर आ गया है। Bihar_Board के अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा वो खुद कहे हैं कि 7 अप्रैल को शाम के 3 बजे रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं। मैट्रिक के कॉपियों का मूल्यांकन कब समाप्त होगा, कब से शुरू हुआ है, इंटर के कॉपियों का मूल्यांकन कब समाप्त होगा, उसके बाद क्या होगा, टॉपर्स का लिस्ट कैसे जारी करेगा, टॉपर्स से कैसे बात करेगा, वो सारी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और साथ साथ ये भी बताने वाला हूँ कि दोस्तों इंटर का रिजल्ट कब आएगा, दो साल को देखते हुए, कौन से दो साल को देखते हुए रिजल्ट इस बार जारी होगा, रिजल्ट इस बार कैसा रहेगा, कॉपी का मूल्यांकन कैसा हो रहा है, स्टूडेंट का स्टूडेंट का जो हेजिटेशन है कि रिजल्ट मेरा इस तरह का हो सकता है या उस तरह का हो सकता है, वो सारी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथ में ये बताने वाला हूं दोस्तों कि सीबीएसई माध्यम के द्वारा जो है इस बार रिजल्ट बम्पर रिजल्ट आने की संभावना की जा रही है। तो चलिए बिना देरी करते हुए, बिना बकबक करते हुए इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और इस वीडियो को शानदार तरीका से शुरुआत करते हैं। बहुत अच्छी खबर है आप लोगों के लिए कि दोस्तों ये ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया कि सात अप्रैल को रिजल्ट जारी होगा शाम के तीन बजे। अब टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। साथ में मैं आप लोगों को वेबसाइट भी बताने वाला हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स फाइनली मैं आप लोगों को यहाँ ये दिखाता हूँ, गौर से देखिएगा, ये बहुत बड़ी आज की खबर अभी अभी आई है दोस्तों, कुछ मिनट पहले ये खबर आई है। Bihar_Board 12th result 2021 जाने कब तक आएगा Bihar_Board की इंटर परीक्षा का रिजल्ट। ये फाइनली डिसाइड कर दिया गया है कि रिजल्ट जो है 12th class का कब तक रिजल्ट आएगा, वो सारी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो पे बताने वाला हूं। पहले ही आपको बता देता हूं कि किस साइट पर जारी कर दिया जाएगा। आपको ना इधर देखना है ना उधर देखना है, बस आपको यहाँ देखना है। इस साइट पर जो है सबसे पहले official website Bihar board dot gov dot in पर 12th का रिजल्ट जो है वह जारी कर दिया जाएगा। लेकिन कब करेगा दोस्तों, मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। अब इस महीने में रिजल्ट जारी नहीं होगा, लेकिन अप्रैल में 7 अप्रैल को कितने बजे होगा, किस वेबसाइट पर होगा, वो लाइव प्रूफ के साथ मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो चलिए दिखाते हैं, बारी बारी से आप लोगों को समझाते हैं। देखिए यहाँ क्या दिया गया है, इस बात को पहले गौर से सुनिए, देखिए, समझिए।
कहता है दोस्तों बीएसईबी यानी कि Bihar board twelfth result 2021, Bihar board की इंटर की परीक्षा का रिजल्ट इस महीने के आखिरी सप्ताह में जारी किया जा सकता है। फिलहाल अभी आप लोग भागिएगा नहीं, फिलहाल Bihar_Board की 12वीं की कक्षाओं की कॉपियों का मूल्यांकन जारी है। मूल्यांकन की प्रक्रिया 5 मार्च से शुरू हुई थी, जो कि 15 मार्च को पूरा हो जाएगा। Result Bihar board inter result को समय पर जारी करने के लिए कॉपियों का सही समय पर मूल्यांकन होना जरूरी है। अगर मूल्यांकन में देरी हुई तो रिजल्ट में भी देरी होगी, ठीक है। लेकिन अगर, अगर हम पिछले साल के हिसाब से देखें तो साल 2020 में बोर्ड की, बोर्ड ने परीक्षा के 40 दिनों के अंदर 40 दिनों के अंदर रिजल्ट जारी कर दिया था। ये एक रिकॉर्ड था 2020 में दोस्तों। अब मैं आपको दिखाता हूँ आगे क्या दिया गया है। देखिए कहता है वर्ष 2020 में Bihar_Board 12वीं की परीक्षाएं 3 फरवरी से 13 फरवरी तक आयोजित की गई थी, ठीक है। और इस बार क्या किया गया है, 1 फरवरी से लेकर के दोस्तों 13 फरवरी तक किया गया था, जिसके रिजल्ट 40 दिन के बाद ही जारी कर दिए गए थे। बोर्ड ने 24 मार्च 2020 को इंटर का रिजल्ट जारी किया था। इससे पहले Bihar_Board ने 2019 बोर्ड की परीक्षाओं के रिजल्ट 31 मार्च को जारी किए थे, यानी कि मार्च में ही किए थे दोस्तों, ये समझ लीजिए मार्च में ही किए थे। लेकिन इस बार जो है आप लोगों को मैं बता दूं कि इस बार जो दिया गया है वो क्या दिया गया है, मैं आपको सारी जानकारी बताऊंगा, बस आपको इस वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहना है। अब देखिए यहाँ दिया गया है क्या, इंटर परीक्षा का रिजल्ट जल्द आएगा। इंटर परीक्षा का रिजल्ट जो है वह जल्द आएगा। ध्यान से देखिए दोस्तों, यहाँ देखिए दिया गया है क्या, इंटर परीक्षा का रिजल्ट जल्द। वर्ष 2020 में Bihar_Board 12वीं की परीक्षा 3 फरवरी से 13 फरवरी तक आयोजित की गई थी, जिसके रिजल्ट 40 दिन के बाद ही जारी किए थे। बोर्ड ने 24 मार्च 2020 को इंटर का रिजल्ट जारी किया था। इससे पहले बोर्ड ने 2019 बोर्ड परीक्षा के रिजल्ट 31 मार्च को जारी किए थे। पिछले साल 2 साल के हिसाब से देखा जाए तो Bihar_Board इस महीने के आखिरी सप्ताह में रिजल्ट जारी कर देता है, यानी जारी कर देगा अगर पिछले 2 साल की तुलना में हम लोग देखें तो। लेकिन Bihar_Board की इंटर परीक्षा का result official website Bihar board online dot gov dot dot in पर जारी किया जाएगा। इस बार भी दोस्तों ये अनुमान लगाया जा रहा है, 2 साल को देखते हुए ये अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार भी चूंकि कॉपी का मूल्यांकन 5 मार्च से लेकर के 15 मार्च तक लगातार जारी रहेगा, जो कि अभी जारी है भी दोस्तों, ठीक है। 15 मार्च तक चेक इन होगा। तो इस दौरान ये 2 साल को देखते हुए अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार जो है मार्च के लास्ट सप्ताह में, लास्ट सप्ताह में इंटर का रिजल्ट जो है जारी हो सकता है। इस बार इंटर का रिजल्ट मार्च के लास्ट सप्ताह तक इंटर का रिजल्ट जारी हो सकता है, वो भी बिहार के ऑफिशियल, Bihar_Board के official website Bihar board online dot gov dot in पर। इसके साथ साथ आप लोग दोस्तों सरकारी रिजल्ट पर भी देख सकते हैं अपना रिजल्ट, ठीक है। जैसे ही रिजल्ट अपलोड होता है तो सबसे पहले आप लोग कैसे देखेंगे, तो आप लोग मुझे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में अपना एडमिट कार्ड का जो आपका रोल नंबर, रोल कोड है, अपना डेट ऑफ बर्थ है, अपना मोबाइल नंबर जो है कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा। ठीक है, जैसे ही रिजल्ट अपलोड होगा, अगर आप लोग भी तो पहले देख पाएंगे, लेकिन अगर आप लोग पहले नहीं देखते हैं, अगर उस दौरान मैं पहले देख लेता हूं तो आप लोगों को जिसका जिसका मैं रिजल्ट देख लूँगा उसको व्हाट्सएप पर भेज दूंगा। क्योंकि मेरे यहाँ जो है बहुत सारे ऐसे साइट हैं और ऐसे सिस्टम है जिसके वजह से मैं पहले रिजल्ट देखने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो ये था दोस्तों इंटर के बारे में। अब हम लोग चर्चा करते हैं 12th के बारे में। थोड़ा सा जानकारी मैं आप लोगों को और दे दूँ इंटर का। इस साल 12वीं की परीक्षा का आयोजन 1 फरवरी से 13 फरवरी के बीच किया गया था। ठीक है, बिहार स्कूल शिक्षा बोर्ड बीएसईबी पटना ने परीक्षा को 1473 केंद्रों पर आयोजित किया था। इस परीक्षा में साढ़े तेरह लाख छात्र शामिल हुए। ठीक है, इस परीक्षा में जो है टोटल साढ़े तेरह लाख स्टूडेंट शामिल हुए, तो आप लोगों को भी पता है। तो दोस्तों फाइनली मैं आप लोगों को ये बता दूं कि इस बार भी इंटर का रिजल्ट दो साल 2019 और 2020 को देखते हुए 2021 में जो है वह मार्च के अंतिम सप्ताह तक रिजल्ट आने की संभावना की जा रही है। आप लोग भी अनुमान लगा सकते हैं। अब बात करते हैं 10th क्लास की। 10th क्लास का मूल्यांकन आप लोगों को पता है कि दोस्तों 12 मार्च से लेकर के 24 मार्च तक चेकिंग होगा, आप लोगों की भी पता है। 12 मार्च का चेक हो चुका है, 13 मार्च का भी चेक हो चुका है। मैट्रिक का कॉपी, मैट्रिक के कॉपी का मूल्यांकन चेक हो चुका है। और दोस्तों चेक के दौरान जो भी क्वेश्चन का, जो भी क्वेश्चन का चेक हुआ है वो उसका एंट्री जो है कंप्यूटर पर किया जा रहा है। ठीक है, तो इस दौरान ये भी अनुमान लगाया जा रहा है कि दोस्तों मार्च में कम उम्मीद है मैट्रिक का रिजल्ट आने का, लेकिन सात अप्रैल तक, 7 अप्रैल तक यानी कि अप्रैल के फर्स्ट वीक में रिजल्ट कभी भी जारी हो सकता है आपके Bihar_Board के ऑफिशियल वेबसाइट पर। ठीक है, अगर आप लोग चाहते हैं कि सबसे पहले नोटिफिकेशन हमें मिले, रिजल्ट की जानकारी मिले, तो आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना WhatsApp number, admit card roll number, date of birth जो है आप लोग जरूर डायल कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे ही कॉल नहीं कीजिएगा आप हमें, नहीं तो डिस्टर्ब हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, हम खुद से क्या रहते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट में हम बिजी रहते हैं, तो केवल मैं आप लोगों का क्या करूंगा, व्हाट्सएप नंबर पे जो है जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होगा रिजल्ट का, मैं आप लोगों को डायरेक्ट व्हाट्सएप पर भेज दूंगा, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, उस पर आप ज्वाइन हो जाइए। मैं डायरेक्ट, डायरेक्ट आप लोगों को टेलीग्राम पे सारी सूचना जानकारी आप लोग रोजाना जो है सुबह के 8 से 10 बजे के बीच में उसको विजिट कीजिए टेलीग्राम को, उस पर मैं रोजाना एक से एक नया नया इन्फॉर्मेशन देते ही रहता हूँ, क्लास से भी रिलेटेड और शिक्षा से जुड़ी सारी जानकारी मैं वहाँ पे सेंड करते रहता हूँ। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि मेरी बातें आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलना। इससे क्या होगा कि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूंगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चैनल पर नया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, उसे ज्वाइन कर लीजिए। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों इंस्टाग्राम आईडी, इसे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आप लोगों से सारी जानकारी जो है व्हाट्स यहाँ पे मैसेज के जरिए करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे कम स्टूडेंट रहते हैं इंस्टाग्राम आईडी पे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ मेरी बात आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।